का BYJU'S exam prep the most comprehensive preparation app for all the examination के आज के इस सेशन में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। जैसा कि आपको पता है कि Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 1000 MCQ की जो सीरीज हमारी 18 फरवरी से शुरू हुई थी, आज हम लोग उसका आठवां भाग लेकर के आए हैं। तो अभी तक के हम लोगों ने लगभग सात भाग में 580 के करीब एमसीक्यूज को कवर किए हैं और जो बचे हुए हमारे लगभग तीन पार्ट हैं, जिसमें कि आज आठवां पार्ट है, फिर नेक्स्ट सैटरडे को हमारा जो हमारा जो नवा पार्ट आएगा, उसके बाद जो दसवां पार्ट आएगा, उसमें हम लोग अपने एक हजार सवालों को पूरा करेंगे। तो इसमें हमारा जो नवा और दसवां पार्ट होगा उसमें लगभग डेढ़ सौ से पौने दो सौ क्वेश्चन एक पार्ट में हमारे आने वाले हैं। तो नाइन्थ और टेंथ पार्ट हमारा काफी बड़ा होगा, क्योंकि उसमें हम अप्रैल और के जो Current Affairs हैं उसको भी यहाँ पर शामिल करने वाले हैं। तो आप सभी तक मेरी आवाज ऑडियो क्लियर आ रही हो तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा। Neha, Jayashree, Uvais, Riddhi, Vineet, Imran, Madhavi, RB, Khushboo, Sunita, Sadhana, where is life, Usha, Chandradev, Himanshu, Ashutosh, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो और आपसे रिक्वेस्ट भी है कि आप सभी लोग इस सेशन के लिंक को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए, ताकि वो भी हमारे साथ लाइव जुड़ें और यूट्यूब पे इस सेशन के माध्यम से हम लोग अपने Current Affairs को, नेशनल इंटरनेशनल को और ज्यादा बेहतर तरीके से कवर कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं without wasting any time current affairs की आज की इस सीरीज को। तो आज की सीरीज हमारी ज्यादा लंबी नहीं, लगभग घंटा सवा घंटा की होगी, जिसमें हम 50-60 के आसपास क्वेश्चंस को कवर करेंगे। लेकिन पार्ट 9 और 10 हमारा थोड़ा बड़ा होगा, क्योंकि उसमें हम लोग पूरे अप्रैल के और मार्च के जो Current Affairs हैं लेटेस्ट वाले, उसको इंक्लूड करने का पूरा प्रयास करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को और पहला सवाल यहां पर देखते हैं। Which of the following is the world first ever radio platform powered by artificial intelligence? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का पहला रेडियो प्लेटफॉर्म है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे आधारित है, उसको लॉन्च किया गया? AI radio, radio AI, radio rapid या फिर रेडियो जीटीपी? तो कमेंट कीजिए इसका सही आंसर। और हाँ, जो लोग आज पहली बार जुड़े हैं, आप लोग कमेंट में अपने आंसर से पहले क्या है क्वेश्चन नंबर जरूर डालिएगा, क्योंकि आपके कमेंट कई बार क्या है थोड़ा डिले आते हैं। तो जैसे ये पांच सौ इक्यासीवां क्वेश्चन है, तो इसका सही answer A B C D जो भी आप चुनते हैं तो कमेंट में वो डालिएगा। तो इसका सही आंसर क्या है हमारा रेडियो जीटीपी है ना। तो रेडियो जीटीपी हमारे दुनिया का पहला ऐसा रेडियो है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड है। ठीक है, अगला सवाल, विच इंस्टीट्यूशन रिसेंटली यानी कि मार्च 2023 में एक रिपोर्ट प्रकाशित की है जिसका नाम है लैंडस्लाइड एटलस ऑफ इंडिया। तो लैंडस्लाइड एटलस ऑफ इंडिया नाम, नाम से एक रिपोर्ट को मार्च 2023 में किस संस्थान ने जारी किया? इसरो, नीति आयोग, डीआरडीओ या फिर नाबार्ड? बताइए।
किसके द्वारा यहां पर जारी किया गया है? नहीं, पीडीएफ वगैरह इसकी नहीं मिलेगी प्रियंका। ऐप के स्टूडेंट्स के लिए पीडीएफ का प्रोविजन देखते हैं, अभी किया जाएगा तो किया जाएगा, नहीं तो अभी पीडीएफ का कोई भी विचार नहीं है शेयर करने का इसका, ठीक है। तो यूट्यूब पे इसका पीडीएफ अवेलेबल नहीं कराया जाएगा। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो इस रिपोर्ट को जारी करने वाला नीति आयोग नहीं, इसरो है। तो इसरो के द्वारा हमारा यहां पर जो है लैंडस्लाइड एटलस ऑफ इंडिया को यहां पर क्या है हमारा जारी किया गया है। हाँ, पेड कोर्स में ये, ये इसकी पीडीएफ मिलेगी, तो जो भी हमारे पेड कोर्स के स्टूडेंट्स हैं उनको इसकी पीडीएफ जो है आने वाले वीक्स में अवेलेबल करा दी जाएगी, ठीक है। तो टीम का जो फैसला है टीम उसके अनुसार काम करेगी, हम तो एक छोटे से मुलाजिम हैं, जो आदेश आएगा उसको पालन करेंगे, ठीक है। तो पेड स्टूडेंट्स को उसको उपलब्ध कराया जाएगा। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। On which planet NASA Curiosity rover recently captured the pre crepuscular rays? तो हाल ही में नासा के क्यूरियोसिटी रोवर ने इनमें से किस ग्रह पर हमारा क्रिप्सकुलर किरणों को यहां पर हमारा कैप्चर किया है? वीनस, सैटर्न, जुपिटर या फिर मार्स? बताइए, कमेंट कीजिए। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो मंगल ग्रह पर हमारी ये जो किरणें हैं इसको यहां पर क्या है, इस रोवर के द्वारा यहां पर हमारा कैप्चर किया गया है। तो मार्स यानी कि मंगल ग्रह पर किया गया है। अगला सवाल, Which institution launch the global greenhouse gas monitoring infrastructure? तो इनमें से किस संगठन के द्वारा global green house gas monitoring infrastructure को लॉन्च किया गया है? आईएमएफ यानी कि international monetary fund, world meteorological organisation, UNESCO या फिर यूनिसेफ। तो इन चारों में से किस संस्थान या संगठन के द्वारा इस हमारा global green house gas monitoring infrastructure को लाया गया है? तो इसको लाने वाला कौन है? डब्ल्यूएमओ, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, विश्व मौसम संगठन जो है उसके द्वारा हमारा यहां पर इसको जारी किया गया है। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जा सकता है और डीसीए वाली क्लास में मैंने पढ़ाया भी है आपको। In which state Bahubali the world first 200 metre long bamboo crash barrier has been installed? तो आपको बताना है दुनिया का पहला 200 मीटर लंबा बैम्बू से यानी कि बम्बू से बना हुआ हमारा क्रैश बैरियर को इनमें से किस राज्य के हाईवे पे हमारा लगाया गया है? कर्नाटका, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र या फिर केरला। तो आपको मैंने अपनी डीसीए वाली क्लास में इसके बारे में पढ़ाया भी था और इसका चित्र भी आपको दिखाया था। और आप में से कोई बता सकता है कि कौन से जगह के बीच में ये 200 मीटर का बाहुबली नामक हमारा बैरियर बनाया गया है? तुमको पीडीएफ बस चाहिए प्रियंका, आंसर गलत बता रही हो तुम, कर्नाटका बता रही हो। पीडीएफ में इसका आंसर क्या लगेगा? महाराष्ट्र लगेगा। तो महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो वानी वानी वरोरा एक हाईवे है जो कि विदर्भ, जो कि विदर्भ में पड़ता है। कहां पड़ता है? विदर्भ महाराष्ट्र में पड़ता है। वहां पर हमारा क्या है, हमारा इसको इंस्टॉल्ड किया गया है। अगला सवाल, which country has proposed to create a alliance international big cat alliance? तो किस देश ने अंतरराष्ट्रीय बिग कैट अलायंस गठबंधन का प्रस्ताव यहां पर लेकर के आए हैं? बिग कैट का मतलब क्या है? वो हमारे जीव जंतु जो कि टाइगर की फैमिली से आते हैं, टाइगर, लेपर्ड, चीता, लायन, इन सबको बचाने के लिए एक इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस लाने वाला कौन है? यूएसए, भारत, फ्रांस या फिर जर्मनी? बताइए। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो seven major seven major big cat के प्रोटेक्शन करने के लिए हमारा देश भारत के द्वारा इस अलायंस को यहां पर लाया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। राम राम दीक्षा। अगला सवाल, for the first time in the thirty year in which country polio cases has been recently recorded? तो 30 साल के बाद एक बार फिर से दुनिया के इनमें से किस देश में पोलियो के केसेस को हाल ही में यहां पर दर्ज किया गया है, यानी कि बच्चों में पोलियो के शिकार हमारे क्या हैं, हमारा देखा गया है। तो सोमालिया, बुरुंडी, छाद या फिर मंगोलिया। अवनी प्रणाम, गुड इवनिंग प्रियंका। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो यहां पर हमारे जो केसेस हैं यहां पर ये बुरुंडी देश में देखे गए हैं। तो 30 साल के बाद यहां पर पोलियो के केसेस बुरुंडी में देखे गए हैं। क्लियर, याद रखिएगा। Good evening Rohan. Which state is the key state partner of the international SME convention 2023? तो अंतरराष्ट्रीय जो एसएमई कन्वेंशन है 2023 का, इनमें से कौन हमारा स्टेट जो है वो पार्टनर स्टेट है? ये सवाल हमारा काफी इंपॉर्टेंट है और इस साल एग्जाम में आ सकता है। क्यों आ सकता है पहले कमेंट कीजिए, फिर इसके बारे में डिटेल में थोड़ा समझते हैं, इसमें थोड़ा एक्सप्लेनेशन को लेकर के जानते हैं क्या है मामला पूरा। अगर हम दोस्तों बात करें तो इस साल हमारी जो तीसरा संस्करण, हमारा जो तीसरा संस्करण है इंटरनेशनल एसएमई कन्वेंशन का, उसका जो आयोजन है वो कहां किया गया? हमारा नई दिल्ली में किया गया। ठीक है, तो नई दिल्ली में इस कन्वेंशन का आयोजन किया गया, जहां पर हमारा पार्टनर स्टेट यानी कि भागीदार राज्य जो है यहां पर मध्य प्रदेश को चुना गया है। तो हमारा पार्टनर स्टेट कौन है? यहां पर हमारा मध्य प्रदेश है। और एसएमई का मतलब क्या होता है? स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस। ठीक है, तो एसएमई का मतलब क्या है हमारा? स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस। ठीक है, तो हमारे सूक्ष्म और मध्यम उद्योग जो है वो इसकी क्या है, हमारी फुल फॉर्म है। और वहीं पर एक सवाल यहां पर और बन सकता है कि आपसे पूछा जा सकता है कि इस कन्वेंशन में जो नई दिल्ली में आयोजित हुई है, यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर एक एसोसिएटेड स्टेट भी है, एक हमारा यहां पर सहायक स्टेट भी बनाया गया है। तो एसोसिएट स्टेट का दर्जा यहां पर किसको दिया गया है? किसी ने इस न्यूज को पढ़ा है? तो एसोसिएट स्टेट का दर्जा यहां पर उत्तर प्रदेश को दिया गया है। तो इस बैठक में जो कि नई दिल्ली में आयोजित की गई थी, तो यहां पर सहायक यानी कि एसोसिएट स्टेट यूपी को बनाया गया है और भागीदार राज्य मध्य प्रदेश को बनाया गया है। तो इसको थोड़ा अच्छे से नोट कर लीजिएगा और समझ लीजिएगा कि एग्जाम में क्या पूछा जा रहा है, उसका आप वहां पर आंसर दीजिएगा। क्लियर, याद रखिएगा। अभी बैच के बारे में बाद में चर्चा करेंगे एनम, है ना, तो उसके लिए आप हमारे काउंसलर के नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, वहां पर आपको अधिक जानकारी भी मिल जाएगी बैचेस और कोर्स के बारे में। अभी हम 2023 की जो परीक्षा है उसके Current Affairs पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल, against president of which country International Criminal Court has issue an arrest warrant. तो इनमें से किस देश के राष्ट्रपति के खिलाफ हाल ही में अंतरराष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय ने गिरफ्तारी वारंट जारी किया है? काफी सुर्खियों में भी है ये। कौन है ये? चीन के राष्ट्रपति हैं, नॉर्थ कोरिया के हैं, रशिया के हैं या फिर यूक्रेन के हैं? क्या नाम है इनका? पुतिन साहब, बिल्कुल सही। तो व्लादिमीर पुतिन जी के लिए हमारा क्या है, आईसीसी के द्वारा यहां पर अरेस्ट वारंट जारी किया गया है, क्योंकि उन्होंने जो यूक्रेन के ऊपर हमारा जो वॉर थोपी है उसका उनको दोषी यहां पर करार दिया गया है, याद रखिएगा। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। To mark the 75th year of bilateral relationship between India and which country Geoffrey Bawa, it is an essential to be there exhibition was inaugurated. तो एक एग्जीबिशन जिसका नाम है हमारा Geoffrey Bawa, it is essential to be there नामक एग्जीबिशन का आयोजन भारत का इनमें से किस देश के साथ 75 वर्षों का हमारा द्विपक्षीय रिश्ते को बढ़ावा देने के उपलक्ष्य में लाया गया है? श्रीलंका, भूटान, बांग्लादेश या इंडोनेशिया। तो दोस्तों अगर हम बात करें, सुनीता बेटा तुम अपना थोड़ा कॉमन सेंस इंप्रूव करो। एमएसएमई का मतलब होता है माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस, और एसएमई, एसएमई का मतलब क्या है? Small medium enterprises. तो वो सूक्ष्म लघु मध्यम उद्योग हैं, और यहां पर मैंने क्या बताया है, हमारे लघु और मध्यम उद्योग, तो सूक्ष्म नहीं है बेटा यहां पर, तो इसीलिए एसएमई है, एमएसएमई नहीं है, ठीक है। तो दोनों में अंतर है, क्लियर।
चलो इस सवाल पे ध्यान देते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो हाल ही में श्रीलंका के साथ 75 वर्षों के द्विपक्षीय रिश्ते को बढ़ावा देने के लिए जेफरी बाबा नाम से जो जो एग्जीबिशन है इसका आयोजन कहां किया गया अगर पूछा जाए तो नई दिल्ली में किया गया। तो नई दिल्ली में 16 मार्च 2023 को इसका आयोजन किया गया था। अब एक सवाल बनता है, ये जेफरी बाबा है कौन? तो ये एक बहुत ही प्रसिद्ध हमारे आर्किटेक्चर हैं, कहां के? श्रीलंका के। तो एक फेमस आर्किटेक्चर है श्रीलंका के, ठीक है, तो याद रखिएगा इनका नाम। क्लियर? अगला सवाल, in which city pilot trial of MD 15 buses and prototype launch of M hundred यानी कि 100% मिथनॉल वाज लॉन्च। तो इनमें से किस शहर में एम पंद्रह बसों का हमारा पायलट परीक्षण और एम हंड्रेड मिथनॉल का प्रोटोटाइप को लॉन्च किया गया? मुंबई, लखनऊ, बैंगलोर या फिर हैदराबाद। तो ये सवाल भी मैंने अपने डीसीए वाली क्लास में आपको पढ़ाया था। तो बैंगलोर के अंदर हमारा क्या है, एम पंद्रह बसेस को लॉन्च किया गया है, जहां पर हम लोग एम हंड्रेड में क्या कर रहे हैं, जो प्रोटोटाइप है जहां पे 100% मिथनॉल का हम इस्तेमाल करेंगे एज अ फ्यूल, ठीक है। तो ईंधन के रूप में हम यहां पर इसका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट, भारत और किस देश के बीच अल मोहेद अल हिंदी 2023 युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया? तो अल मोहिद अल हिंदी 2023 युद्ध अभ्यास भारत का किस देश के साथ हुआ है? सऊदी अरब, इजिप्ट, यूएई या फिर मालदीव्स? बताइए। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो अल मोहम्मद अल हिंदी, अगर नाम से ही आप देखोगे तो कोई अरबी देश होगा, और सऊदी अरब क्या है, इसका सही आंसर है। यूएई नहीं है, सऊदी अरब क्या है, इसका सही आंसर है। क्लियर? तो याद रखिएगा। अगला सवाल, in which city is the India's या Indian navy first training squadron based at? तो भारत नौसेना का या भारतीय नौसेना का पहला प्रशिक्षण स्क्वाड्रन किस शहर में स्थित है हमारा? विशाखापट्टनम, मुंबई, चेन्नई या फिर कोची? बताइए। आप में से जो भी स्टूडेंट आज पहली बार हमारे इस सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए, ताकि वो भी हमारे साथ यहां पर इस सेशन में लाइव जुड़ें, या फिर अगर लाइव नहीं जुड़ पाते तो रिकॉर्डेड क्लासेस देखें, क्योंकि इस सीरीज से आपके Current Affairs पूरे यहां पर कवर हो जाएंगे। तो इसका दोस्तों सही आंसर है कोची। तो कोची के अंदर हमारा क्या है, पहला ट्रेनिंग जो है नेवी का स्क्वाड्रन का हमारा बेस्ड है। और यहां पर अगर हम बात करें तो हमारा जो एक जहाज है जिसका नाम है आईएनएस तीर।
आईएनएस तीर और इंडियन कोस्ट गार्ड का एक शिप है जिसका नाम है सारथी, उसको यहाँ पर हमारा क्या किया गया था, हमारा स्टेशन किया गया था। और हाल ही में ये दोनों कहाँ पर विजिट किए थे, मेडागास्कर का भी इन्होंने दौरा किया था। तो अगर आपको याद होगा इसके बारे में भी मैंने अभी मार्च में ही आपको डीसीए वाली क्लास में पढ़ाया भी था। तो दोनों जहाजों के नाम भी याद रखिएगा और मेडागास्कर का दौरा भी इन दोनों ने किया था जब हमारा ये जो पहला स्क्वाड्रन ट्रेनिंग का बेस यहां पर बनाया गया। ठीक है, अगला सवाल, Which country is the host of United Nations 2023 Water Conference? तो संयुक्त राष्ट्र 2023 का जल सम्मेलन का मेजबान देश कौन सा है? फ्रांस, यूएसए, जर्मनी या इंडिया? फर्स्ट फर्स्ट वाले में अभी नहीं किया था इसको, ये तो अभी का है हमारा, ये वाला सवाल अभी अभी का है, रिसेंटली है। पहला वाला मैराथन तो हमारा फरवरी में हुआ है और ये जो न्यूज मैं आपको करा रहा हूं ये मार्च की है, है ना? तो तब तक तो ये घटना घटी भी नहीं थी। चलिए तो दोस्तों अगर हम इसकी बात करें तो यूएसए के न्यूयॉर्क में हमारा क्या है, इसका आयोजन किया गया था। यूएसए के न्यूयॉर्क में हमारा इसका आयोजन किया गया था। ठीक है, जर्मनी नहीं है, जर्मनी नहीं, यूएसए में। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Which country brokered the Saudi Iran detente peace deal? तो सऊदी और ईरान के बीच एक शांति वार्ता जिसका नाम है सऊदी ईरान डेंटे शांति समझौते की मध्यस्थता इनमें से किस देश ने की है? भारत, रशिया, यूएसए या फिर चाइना? तो किसके द्वारा यहां पर हमारी मध्यस्थता की गई थी सऊदी और ईरान के बीच शांति के समझौते को लेकर के? तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, चीन। याद रखिएगा ये सवाल काफी इंपॉर्टेंट है और इस साल इसकी आने की पूर्ण संभावना भी है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। विच कंट्री रिसेंटली यानी कि मार्च 2023 में इनमें से किस देश के द्वारा हमारा agriculture innovation mission for climate यानी कि एम फोर सी को यूएस के साथ लॉन्च किया है? तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ मिलकर के इनमें से किस देश के द्वारा यहां पर हमारा क्या है, एम फोर सी को लॉन्च किया है? भारत, यूएई, जापान या फिर इजराइल? पीडीएफ नहीं मिलेगा बेटा, अगर आप पेड स्टूडेंट्स यूजर हैं तो ऐप पर शायद इसको अवेलेबल कराएगी टीम। तो यूट्यूब पे इस बार देने का इस बार इजाजत नहीं मिली है तो इसलिए यूट्यूब पे नहीं शेयर की जाएगी, ऐप पे शेयर की जाएगी। तो अगर आप मनीष जी हमारे ऐप के यूजर होंगे तो वहां पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो यूएई के साथ मिलकर के यूएसए ने यहां पर क्या है, एम फोर सी को यहां पर बनाया है। ठीक है, तो यहां पर यह मिशन जो है हमारा कृषि क्षेत्र में नवाचार को बढ़ावा देने के लिए लाया गया है, ताकि क्या है, हम यहां पर क्या है, जलवायु परिवर्तन से भी निपट सके।
कब मिलेगी भैया? देखो बता देते तुमको, पहले मंगलवार के दिन जाना, ठीक है, शाम को सात बज के पंद्रह मिनट और उनसठ सेकंड पे देखना, वहां मिल जाएगी, ठीक है। इतना स्पष्ट आपको टाइम बता दिया भाई, मिल जाएगी, चिंता मत करो। अभी जो इंपॉर्टेंट चीज चल रही है, रिदम तोड़ देते हो तुम भाई, ठीक है। तो समय मैंने आपको बता दिया है, शाम को सात बजकर के पंद्रह मिनट और उनसठ सेकंड पे मिलेगा, ठीक है। ना मिले उसके बाद आके आप कमेंट कीजिएगा कि सर आठ बज के क्या सात बज के सोलह मिनट और क्या हो गया, शून्य शून्य सेकंड हो गया, नहीं मिला, ठीक है भाई। इतना इंपॉर्टेंट यहाँ डिस्कशन चल रहा है और तुम यार पीडीएफ की लड़ाइयां लड़ रहे हो, ठीक है। पीडीएफ वीडीएफ सब यहीं रह जाएगा, एग्जाम हो जाएगा, बच्चे सेलेक्ट हो जाएंगे। अभी देखो कल रिजल्ट आया है, एक लड़की ने टॉप किया है, दिव्या शिखरवार ने। तो मेहनत करो यार, मेहनत करो, नोट्स बनाओ। पीडीएफ वीडीएफ में कुछ नहीं रखा है। पीडीएफ कलेक्टर सिर्फ इसी दुनिया में रह जाते हैं, वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कभी नहीं बनते हैं, है ना। चलो बढ़ते हैं आगे। अरे नहीं, मैं मजाक कर रहा हूं सोफिया, मनीष अपने पुराने स्टूडेंट है, अपने स्टूडेंट्स के साथ हल्का फुल्का हंसी मजाक करते रहना चाहिए, क्लास थोड़ा लाइवली बना रहता है ना, ठीक है। तो हर कोई का, आप सबकी मंशा है सिलेक्शन होने की, कोई ऐसा नहीं है कि जो ना चाहता हो कि सेलेक्ट ना हो, है कि नहीं। तो हंसी मजाक थोड़ा चलता रहता है सबके साथ। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले सवाल पर। Which organisation has released the report triple threat report? तो ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट को प्रकाशित करने वाला कौन सा हमारा क्या है, संस्थान है? आईएमएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, यूनेस्को, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या फिर यूनिसेफ। बताइए इनमें से किसके द्वारा हमारा ट्रिपल थ्रेट रिपोर्ट को यहां पर जारी किया गया है? नहीं, ये क्लास सिर्फ शनिवार को होती है, रोज नहीं होती सोनी। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो यहां पर अगर हम देखेंगे तो इसका सही आंसर क्या है, यूनिसेफ। तो यूनिसेफ के द्वारा करा गया है। हाँ बिल्कुल, इसीलिए सोफिया अपनी लैंग्वेज में आप नोट करेंगे ना तो चीजें याद रहेंगी हमेशा। चलिए अगला सवाल, Which organisation has released the technology and innovation report 2023? तो प्रौद्योगिकी और नवाचार रिपोर्ट 2023 को प्रकाशन करने वाला संस्थान कौन सा है? UNCTAD, UNESCO, world economic forum या फिर यूनिसेफ। तो इनमें से किसके द्वारा यहां पर इसको जारी किया गया है? तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो यूनाइटेड नेशंस का जो संस्थान है यूएनसीटैड, इनके द्वारा हमारा क्या है, टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन हब को यहां पर क्या किया गया है, हमारा जारी किया गया है। तो अगर हम यूएनसीटैड की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म क्या है, United Nation Conference on Trade and Development, United Nation Conference on Trade and Development है, नोट कर लीजिए।
अगला सवाल, what is the name of the second anti submarine warfare shallow water craft which was launch recently? तो हाल ही में हमारी लॉन्च होने वाली दूसरी एंटी सबमरीन वॉरफेयर जो कि हमारे क्या है, कम गहरे पानी में यानी कि शैलो वाटर क्राफ्ट के रूप में हमारी लॉन्च की गई, उसका नाम क्या है? अंद्रेया, अंद्रोत, अर्नाला या फिर अंगारा। तो इसके बारे में मैंने काफी डिटेल में आपको पढ़ाया है, टोटल कितनी एंटी सबमरीन हमारी वॉरफेयर शिप को लाया जाएगा और सबसे पहली कौन सी थी, क्योंकि यहां पर दूसरी की हम बात कर रहे हैं। तो दूसरी हाल ही में अंद्रोत को यहां पर लॉन्च किया गया है और पहली कौन सी थी? हाँ, वेरी गुड रितिका। तो टोटल छह हमारी आनी है, जिसमें पहली कौन सी थी हमारी? अर्नाला थी, वेरी गुड, है ना। तो अर्नाला जो थी हमारी पहली थी और यहां पर अब दूसरी कौन सी लाई गई है? अंद्रोत को लाया गया है। अगला सवाल, for which country IMF executive board has approved a USD 3 billion bailout programme? तो इनमें से किस देश की मदद करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी बोर्ड के द्वारा यहां पर 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर का एक बेल आउट कार्यक्रम की मंजूरी दी गई है? जिम्बाब्वे, श्रीलंका, इंडोनेशिया या मलेशिया? ये सवाल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इस साल परीक्षा में आने की इसकी पूर्ण संभावना भी है। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो श्रीलंका को हमारी जो वित्तीय इमरजेंसी है, क्योंकि अगर आप देखोगे पिछले एक डेढ़ साल से जो है श्रीलंका हमारा फाइनेंशियल इनस्टेबिलिटी या फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजरता गुजर रहा है और उसको यहां पर उभारने के लिए क्या है, यहां पर ये बेल आउट पैकेज यहां पर लाया गया है। क्लियर, याद रखिएगा। वेरी गुड। अगले सवाल पे चलते हैं। By which state and UT Mahila Nidhi is the first ever women cooperative fund launch? तो इनमें से भारत के किस राज्य के द्वारा पहला महिलाओं का सहकारी फंड जिसका नाम है महिला निधि उसको लॉन्च किया गया है? केरला, कर्नाटका, राजस्थान या फिर आंध्र प्रदेश। तो किसके द्वारा यहां पर लॉन्च किया गया है आपको बताना है। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो राजस्थान की सरकार के द्वारा महिलाओं को बढ़ावा देने के लिए ये वुमेन कोऑपरेटिव फंड को यहां पर लॉन्च किया गया है और यहां पर महिलाओं को हमारा क्या है, इस कोऑपरेटिव फंड में ब्याज भी अधिक मिलेगा, लगभग आठ प्रतिशत का ब्याज दर रहेगी महिलाओं के लिए। अगला सवाल, हाल ही में इनमें से किस देश में हमारा मतदान करके ई स्कूटर जो रेंटल स्कूटर है उस पर बैन लगा दिया गया है? तो किस देश ने हाल ही में किराए के ई स्कूटर पर प्रतिबंध लगाने के लिए मतदान का आयोजन किया? ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी या फिर पोलैंड? तो कमेंट कीजिए आंसर इसका।
देखें कितने लोग इसका सही आंसर बता पा रहे हैं। पोलैंड, फ्रांस, पेरिस, जर्मनी, है ना, ब्रिटेन, E D E Z भी बता दो। तो सही आंसर क्या है? फ्रांस। तो फ्रांस के अंदर हाल ही में मतदान किया गया और रेंट पर यानी कि किराए पर जो स्कूटर हैं उस पर यहां पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल और इस साल ये परीक्षा में एक हजार प्रतिशत पूछा ही जाएगा, क्योंकि अपने आप में ये बहुत बड़ी चीज है, है ना, ये बहुत बड़ा एक हमारा डिस्कवरी देखी गई है। चलिए इस सवाल को देखते हैं। What is the name of the single shape that can be used to cover a surface completely without creating a repeated pattern, which was recently discovered by the mathematicians? तो हाल ही में गणितज्ञों के द्वारा एक ऐसा नया पैटर्न को खोजा गया है जिसमें हम क्या है, एक सतह पर बिना किसी भी पैटर्न को दोहराए हुए पूरी तरह से उस सतह को ढक सकते हैं। तो इस पैटर्न का नाम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट ये पैटर्न है और ये माना जा रहा है कि ये हमारा क्या है, जो भी हमारा आर्किटेक्चर का फील्ड है, इंटीरियर का फील्ड है, उसमें एक नया क्या लेके आएगा, एक नई क्रांति लाएगा। तो Raman tile, Newton tile, Einstein tile या फिर रामानुज टाइल। जिसने भी इसका सही आंसर दे दिया समझ जाएंगे कि आप Current Affairs को बहुत अच्छे से कवर कर रहे हो। क्या है answer? Answer is Ramanuj tile, Einstein tile. देखिए इसका सही आंसर है आइंस्टाइन टाइल, है ना। तो एल्बर्ट आइंस्टाइन को समर्पित ये इसका नाम रखा गया है और इसको बहुत अच्छे से याद रखिए। आप में से किसी ने इसकी आकृति देखी है कि नहीं? ये टाइल देखने में कैसा है बताइए? आप में से किसी ने इसकी आकृति देखी है कि नहीं? कितने लोगों ने नहीं देखी है? चलो आपको मैं दिखाता हूं। तो ये हमारा इंडियन एक्सप्रेस में निकली हुई है। अगर आप ये देखोगे तो ये इसका आकार है, यानी कि स्टाइल में देखो सब कुछ क्या है, इसी आकार में ही है। और अगर आप देखोगे तो इसी पैटर्न से हमने क्या है, ये पूरा रेक्टेंगल को बना लिया है, है ना। तो ये क्या है, ये जो आकार है हमारा, जैसे हम इसको क्या कहते हैं स्क्वायर, इसको कहते हैं सर्किल, इसको कहते हैं रेक्टेंगल। तो ये क्या है हमारा, हमारा आइंस्टाइन टाइल है। और आप देखो इस रेक्टेंगल को परफेक्टली इसने क्या कर लिया है, कैप्चर कर लिया है और इसमें कुछ भी क्या है हमारा वेस्टेज नहीं जा रहा है। क्लियर? तो इसको जरूर याद रखिएगा, आइंस्टाइन स्टाइल के बारे में, इसकी खासियत के बारे में परीक्षा में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इंडियन एक्सप्रेस पत्रिका में निकला था, तो उनकी सहयोग से ये चित्र मैं आपके समकक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। चलिए अगले सवाल पर। In which city international conference on human wildlife conflict and coexistence held? तो मानव वन जीव संघर्ष और सह अस्तित्व पर जो अंतरराष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है उसका आयोजन इनमें से किस शहर में किया गया? मुंबई, ऑक्सफोर्ड, शंघाई या फिर मॉन्ट्रियल?
धन्यवाद धन्यवाद हगे माऊ भाई, है ना, क्या नाम है, हगे माऊ, है ना। चलिए तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इसका आयोजन हमारा कहाँ हुआ है? हमारा यूनाइटेड किंगडम के ऑक्सफोर्ड में हुआ है, है ना, यूनाइटेड किंगडम के ऑक्सफोर्ड के अंदर आयोजित किया गया है। तो यहाँ पर हमारा मनुष्य और जो वन्य जीव है या मानव वन्य जीव का जो संघर्ष है उसको कम करना या खत्म करने के लिए दोनों के को एग्जिस्टेंस यानी कि सह अस्तित्व की हम यहाँ पर बात करते हैं। अगला सवाल, Which USA state assembly pass resolution condemning Hinduphobia? तो इनमें से किस यूएसए राज्य की विधानसभा ने हिंदोफोबिया की निंदा करते हुए एक प्रस्ताव को पारित किया है? बताइए। तो दोस्तों अगर हम इस सवाल की बात करें तो इसका सही उत्तर क्या है? हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो जॉर्जिया की हमारी जो विधानसभा है वहां पर क्या है, हिंदोफोबिया को लेकर के यहां पर हमारा क्या है, प्रस्ताव को पारित किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल, Which country launch MF Hydra world first liquid hydrogen powered हमारा फेरी? तो इनमें से किस देश में हाल ही में हमारा एमएफ हाइड्रा यानी कि मैकेनाइज्ड फेरी हाइड्रा को लॉन्च किया गया है जो कि लिक्विड हाइड्रोजन से संचालित होगा? नॉर्वे, जर्मनी, पोलैंड या फिर यूएसए? बताइए। तो दोस्तों अगर हम इस सवाल के सही उत्तर की बात करें तो इसका सही उत्तर क्या है? हमारा option number option number A, Norway. तो नॉर्वे का एक हमारी कंपनी है जिसका नाम है नॉर्लेड, इनके द्वारा इसको यहां पर हमारा क्या है, लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा। अगला सवाल, इनमें से किस तारीख के बीच में हम लोग दृष्टिहीनता निवारण सप्ताह 2023 को मनाया? 19 मार्च से 26 मार्च, 23 मार्च से 30 मार्च, 1 अप्रैल से 7 अप्रैल या फिर 3 अप्रैल से 9 अप्रैल। तो इनमें से किस तारीख के बीच में हमने जो है प्रिवेंशन ऑफ ब्लाइंडनेस वीक 2023 का आयोजन किया है? तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो इसका हमारा आयोजन कब किया गया है? 1 अप्रैल से लेकर के 7 अप्रैल के बीच में। ठीक है, 1 अप्रैल से लेकर 7 अप्रैल के बीच में। अगला सवाल, इनमें से किस कंपनी के साथ हाल ही में भारत के रक्षा मंत्रालय के द्वारा एक समझौते पे साइन किया गया जिसमें हम लोग लाइनेक्स U2 fire control system को लेंगे? भेल, एचएल, बेल या फिर इसरो? इनमें से किसके साथ हम लोगों ने यहां पर यह समझौता किया है? तो दोस्तों भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के साथ, है ना, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड के साथ ये समझौता यहां पर किया गया है, याद रखिएगा। अगला सवाल, इराविकुलम नेशनल पार्क जहां पर हमारा पहला फर्नेरियम को हमारा बनाया गया है, ये किस राज्य में हमारा स्थित है? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरला या फिर कर्नाटका? तो अगर हम दोस्तों यहां पर बात करें तो देश का पहला फर्नेनियम, यानी कि फर्नेनियम एक ऐसी प्रजाति होती है पेड़ पौधों की जो कि बिना सॉइल के भी हमारा क्या है, ग्रो हो जाते हैं। तो बिना मृदा के हमारे पनपने वाले जो पेड़ पौधे हैं उनको हम फरेनियम कहते हैं और इसका म्यूजियम की स्थापना हमारे इराविकुलम नेशनल पार्क में की गई है, जो कि केरला के कहां पर है, मन्नार में स्थित है, है ना, सॉरी मन्नार कह रहा हूं, मुन्नार में स्थित है। तो केरला का जो मुन्नार है, मुन्नार जिला, वहां पर हमारा क्या है, ये नेशनल पार्क स्थित है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल, इनमें से हम लोग किस तारीख को वर्ल्ड ऑस्टियम अवेयरनेस डे को मनाते हैं? तो विश्व आत्म केंद्रित जागरूकता दिवस 2023 हमने इनमें से किस तारीख को मनाया? 19 मार्च, 29 मार्च, 31 मार्च या फिर 2 अप्रैल? जरा कोई थीम भी बता दीजिए इसकी, इस साल का इसका विषय या थीम क्या है? ये सब मैंने क्वेश्चन आपको डिटेल में डीसीए में पढ़ाए हैं, है ना, ये सब सवाल मैंने आपको डीसीए में डेली पढ़ाए भी हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो 2 अप्रैल के दिन हम लोग क्या है, इस दिवस को मनाते हैं, जिसमें इस साल इसकी थीम क्या है, contribution of autism individuals at home, at work, in the arts and policy making, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर? तो contribution of autism individual at home, at work, in the art and policy making, इसकी क्या है, इस साल की थीम है। क्लियर? चलिए अगला सवाल, इनमें से कौन पहली महिला अध्यक्ष बनी है टाई राजस्थान की? तो the Indus entrepreneur, the Indus entrepreneur नामक हमारा जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हमारे उद्यमियों को सहयोग करता है, तो उसका एक इंपॉर्टेंट चैप्टर राजस्थान है, तो उसकी पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? नेहा चटर्जी, चेतना कुमारी, शीनू झावर या फिर अदिति सिंह?
ऑस्टिज्म होता है, ऑस्टिज्म अमित, है ना, ऑस्टिज्म वो हमारी एक बीमारी होती है ना, उसके लिए, है ना, ऑस्टिज्म। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो यहां पर ये कौन बनी है? शीनू झावर बनी है। तो शीनू झावर पहली महिला अध्यक्ष बनी है हमारी टाई राजस्थान की, है ना। मैंने स्पेलिंग गलत लिख दी क्या ऑटिज्म की? हाँ यहाँ पे एस लिख दिया, सॉरी सॉरी, हाँ ये टी है, टी है, वही मैं कहूँ आप कंफ्यूज क्यों हो रहे हैं ना। हाँ ऑटिज्म है ना, ऑटिज्म, ठीक है, धन्यवाद अमित भाई, है ना, स्पेलिंग गलत हो गई थी। चलिए अगला सवाल, इनमें से किस तारीख को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय माइन अवेयरनेस डे मनाते हैं? यानी कि जो खाने होती हैं जिसके नीचे हमारे क्या लैंडमाइंस वगैरह होती हैं, उसके लिए जागरूकता फैलाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हम लोग किस तारीख को मनाते हैं? 19 मार्च, 29 मार्च, 2 अप्रैल या फिर 4 अप्रैल। और इसकी इस साल की थीम क्या है? इसकी थीम क्या है बताइए, कब मनाते हैं और इसकी थीम क्या है, दोनों चीजें आपको बतानी है। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इसको हम लोग हर साल 4 अप्रैल को मनाते हैं, जहां पर लोगों को जागरूक करते हैं कि जो भी हमारी खाने हैं उसमें लोग जो विस्फोट हो जाता है उससे कई लोग अपनी जान गंवाते हैं, तो उससे हम लोग क्या करें, लोगों को जागरूक करें। और इस साल इसकी थीम क्या है? माइन एक्शन कांट वेट, है ना, माइन एक्शन कांट वेट क्या है इस साल इसकी थीम भी है। तो नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, इससे जुड़ा हुआ सवाल क्या है परीक्षा में पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला सवाल, with which European country India recently signed a defence cooperation agreement? तो हाल ही में भारत ने इनमें से किस यूरोपीय देश के साथ हमारा एक रक्षा के क्षेत्र में हमारा समझौते पे हस्ताक्षर किया है? अच्छा एक चीज बता दें, ये जो रक्षा का समझौता इस देश के साथ हुआ है ये हमारा क्या है, पहला देश है, ये सॉरी वो हमारा भारत और इस देश के बीच ये क्या है, पहला समझौता हुआ है। तो दोनों के बीच ये समझौता क्या है, पहला है। कौन सा वो देश है? रोमानिया। वेरी गुड जितेश। तो रोमानिया के साथ हाल ही में क्या है, भारत ने एक हमारा डिफेंस कॉपरेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया है। क्लियर, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। In which state and union territory the first international quantum communication conclave held? तो इनमें से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में पहला अंतर्राष्ट्रीय क्वांटम संचार कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया? महाराष्ट्र, नई दिल्ली, पश्चिम बंगाल या फिर उड़ीसा?
तो कहां पर हमारा आयोजन किया गया पहला अंतरराष्ट्रीय क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का? तो इसका सही आंसर क्या है? नई दिल्ली। तो नई दिल्ली के अंदर इसका आयोजन किया गया है। अगला सवाल, Which country recently launched the National Green Fiscal Incentive Policy Framework? तो हाल ही में किस देश ने नेशनल ग्रीन हमारा जो फिस्कल है यानी कि राजकोषीय हमारा इंसेंटिव पॉलिसी फ्रेमवर्क को लाए हैं? केनिया, यूएसए, चाइना या फिर रशिया? तो दोस्तों अगर हम इस फ्रेमवर्क की बात करें तो ये फ्रेमवर्क जो है हमारा ट्रैफिक कंजेशन चार्जेस और नए प्रकार के टैक्सेस को इंट्रोड्यूस करेगा ताकि हम कार्बन एमिशन को क्या कर सकें, कट ऑफ कर सकें। और ये लाने वाला देश कौन सा है? वेरी गुड सोफिया, केनिया। तो केनिया अपने आप में एक नई पहल लाया है जहां पर हम ट्रैफिक कंजेशन के दौरान अलग प्रकार के चार्जेस लोगों से वसूलेंगे ताकि हम कार्बन जो एमिशन हो रहा है उसको यहां पर क्या कर सकें, उसको हम लोग काउंटर कर सकें। क्लियर? नोट कर लीजिए। Which state was ranked the top performer in the Foundational Literacy and Numeracy Index 2022? तो हाल ही में इन यहाँ पे इसका इसका वो गलत आ गया शायद हिंदी, मैं बोल दे रहा हूं, चलिए इसका हिंदी गलत है अनुवाद। तो हाल ही में जारी की गई हमारी जो फाउंडेशनल हमारा जो साक्षरता और हमारा सांख्यिकी का जो सूचकांक है 2022, उनमें किस राज्य ने प्रथम स्थान हासिल किया है? राजस्थान, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या फिर महाराष्ट्र? हाँ, जस्ट ट्रांजिशन भी किया है बिल्कुल। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, पश्चिम बंगाल। अब देखिए ये जो हमारा foundational and literacy numeracy index है ये 10 साल तक के बच्चों को हमारा जो बेसिक एजुकेशन का फाउंडेशन है और जो नंबर है उनकी जानकारी के के टेस्ट करता है। और इसको हमारा आयोजन करने वाला जो संस्थान है वो है institute for competitiveness, institute for competitiveness. और अगर हम यहां पर राज्यों की बात करें, स्टेट की बात करें, तो पहला स्थान जो प्राप्त किया है वो करा है पश्चिम बंगाल ने। वहीं पर सबसे खराब राज्यों की बात करें तो सबसे खराब राज्यों में आया है अपना उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश सबसे खराब राज्य में आया है इस सूचकांक में। और वहीं पर अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो सबसे टॉप पर आया है पुडुचेरी और सबसे वर्स्ट स्टेट में आया है आया है कौन? लद्दाख। तो ये भी नोट कर लीजिएगा, पहले पे पश्चिम बंगाल, सबसे खराब कौन है? हमारा उत्तर प्रदेश, और केंद्र शासित प्रदेश में पुडुचेरी, और वर्स्ट में कौन है? लद्दाख है। क्लियर? तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्या है ये सवाल आपका पूछा जा सकता है। ठीक है।
नोट कर लीजिए। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। Who is on the chair of the 22nd Law Commission which was recently extended until 2024? तो 2024 तक हमारा जो 22वां विधि आयोग जिसको हाल ही में बढ़ा दिया गया है, इसके अध्यक्ष कौन बनी है? तो justice Rituraj Awasthi, justice D Y Chandrachud, justice J Chelameswar या फिर जस्टिस रंजन गोगोई। तो इनमें से कौन हमारे 22वें लॉ कमीशन के चेयर पर या उसके अध्यक्ष के रूप में यहां पर हमारा 2024 तक उसका कार्यकाल को बढ़ा दिया गया है? तो इसका सही आंसर क्या है? जस्टिस ऋतु अवस्थी। क्लियर, नोट कर लीजिए। अगला सवाल, इनमें से किन दो देशों के बीच में हाल ही में एक नई समझौता या संधि हमारा न्यू स्टार्ट ट्रीटी को देखा गया? तो दो देशों के बीच एक नई संधि जो साइन हुई है न्यू स्टार्ट ट्रीटी, वो कौन से दो देश हैं? Russia Ukraine, USA Russia, France Bharat या फिर भारत यूएसए। तो इनमें से किन दो देशों के बीच हमारा ये संधि को यहां पर हस्ताक्षर किया गया है, बताइए। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? यूएसए और रशिया। तो यूएसए और रशिया के बीच में ये संधि यहां पर हमारी साइन की गई है, याद रखिएगा। अगला सवाल काफी इंपॉर्टेंट है, इनमें से किस देश के द्वारा द मुकाबब नामक एक नया डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है? तो मुकाब या मुकाब नामक हमारा एक नया विकास की परियोजना क्या है? ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट मॉडर्न डाउनटाउन है, है ना, वर्ल्ड का लार्जेस्ट सबसे बड़ा आधुनिक डाउनटाउन है। तो ये कहां पर बनाया जा रहा है? तो दोस्तों अगर हम बात करें तो 2030 तक रियाद को हमारा मॉडर्नाइज करने के लिए सऊदी अरब के द्वारा इसको लाया गया है। तो रियाद में हमारा ये डाउनटाउन द मुकाब को यहां पर हमारा बनाया जाएगा। तो नोट कर लीजिएगा इस शहर का नाम भी और देश का नाम भी, हो सकता है आपसे देश या शहर का नाम ही पूछ ले कि दुनिया के किस देश शहर में हमारा क्या है, इसको लाया गया है। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। What is the name of the indigenous data link communication development developed by the Indian Navy? तो भारतीय नौसेना के द्वारा विकसित स्वदेशी डेटा लिंक संचार का नाम क्या है? संचार लिंक, वायु लिंक, रक्षा लिंक या फिर रेडियो लिंक। तो इनमें से किसके द्वारा इस लिंक को यहां पर लाया गया है?
तो दोस्तों अगर हम बात करें तो भारतीय नौसेना के द्वारा जो डेटा लिंक कम्युनिकेशन को लाया गया है उसका नाम क्या है? वायु लिंक है। तो याद रखिएगा वायु लिंक क्या है, इसका हमारा नाम है। क्लियर, नोट कर लीजिए। अगला सवाल, India recently adopted the digital work plan 2023 along with which bloc? तो भारत ने हाल ही में किस ब्लॉक के साथ डिजिटल कार्य योजना 2023 को अपनाया है? जी सेवन, ब्रिक्स, आसियान या जी ट्वेंटी? तो इनमें से किसके साथ भारत ने इस डिजिटल वर्क प्लान 2023 को अपनाया है? तो दोस्तों अगर हम इस डिजिटल प्लान की बात करें तो इसको अपनाया है भारत ने आसियान देशों के साथ। तो आसियान देशों के साथ इसको अपनाया है। अगला सवाल, इनमें से भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में देश की पहली फ्रोजन लेक मैराथन का आयोजन किया गया? यानी कि एक जमी हुई झील पर मैराथन दौड़ का आयोजन इनमें से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख या उत्तराखंड? अच्छा, आप में से कोई झील का नाम भी बता सकता है जिस झील पे हमारा क्या है इसका आयोजन किया गया है? झील का नाम कोई बता सकता है कौन सी झील है? तो लद्दाख पे अगर हम बात करें तो पैंगोंग सो लेक, पैंगोंग सो जो झील है वो हमारी सर्दियों के मौसम में जम जाती है और वहीं पर हमारे देश का पहला फ्रोजन लेक मैराथन का आयोजन किया है। तो झील का नाम भी क्या है आप यहां पर याद रखिएगा, पैंगोंग सो लेक, है ना। अगला सवाल, हाल ही में एफएओ यानी कि खाद्य और कृषि संगठन, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दुनिया का सबसे अधिक दूध उत्पादन करने वाले देश का नाम घोषित किया गया है, तो वो कौन सा देश है? भारत, ब्राजील, चाइना या जर्मनी? तो ये जो हमारा आंकड़ा है वर्ष 2021 और 22 का है। कितना प्रतिशत कुल उत्पादन है? कोई बात नहीं जतिन, गुड इवनिंग, वेलकम। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इसका सही आंसर क्या है? हमारा देश भारत। तो वर्ष 2021-22 में भारत ने दुनिया का 24% दूध का उत्पादन अपने यहां किया है। तो इस प्रतिशत को भी याद रखिएगा, मेंस आंसर राइटिंग में आपसे पूछा जा सकता है ना। मेंस आंसर राइटिंग में आप अपने इसका प्रयोग करके क्या है अच्छा स्कोर ला सकते हैं। अगला सवाल, which organisation launch the zero draft of the pandemic treaty? तो इनमें से किस संगठन के द्वारा जीरो ड्राफ्ट को यहां पर यानी कि जीरो हमारा एक मसौदे को प्रसारित किया गया है जो कि महामारी संधि के रूप में हमारा देखी जाती है? विश्व आर्थिक मंच, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक या फिर अंतरराष्ट्रीय स्वास्थ्य संगठन। World Economic Forum, International Monetary Fund, World Bank या फिर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन।
तो इसका सही आंसर क्या है? डब्ल्यू एच ओ। पेंडेमिक की अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य से रिलेटेड है ना, हेल्थ से रिलेटेड है, और हेल्थ की अगर हम बात करें तो विश्व स्वास्थ्य संगठन। ठीक है, वेरी गुड। अगला सवाल, इनमें से किस देश के द्वारा पहला अंडरग्राउंड एयरफोर्स बेस जिसका नाम ईगल 44 या फिर ओघाब 44 है उसको बनाया गया है? तो ईगल 44 या ओघाब 44 नामक दुनिया का पहला भूमिगत वायुसेना बेस को किसने बनाया है? इजराइल, ईरान, अफगानिस्तान या फिर यूएई? तो इसका सही आंसर क्या है दोस्तों? तो इसका हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ईरान। तो ईरान के द्वारा इसको हमारा बनाया गया। ये सवाल इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल, इनमें से क्या नाम है उस युद्ध अभ्यास का जो कि इंडियन मिलिट्री की ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है जिसका हाल ही में आयोजन किया गया? तो भारतीय सेना का एक संयुक्त युद्ध अभ्यास का नाम क्या है जिसको हाल ही में आयोजित किया गया है? विक्रम प्रहार, त्रिलोक शक्ति, त्रिशक्ति प्रहार या आत्मनिर्भर प्रहार? बताइए कौन सा प्रहार यहां पर हमारा लाया गया है? तो दोस्तों अगर हम बात करें तो उत्तरी बंगाल में है ना, उत्तरी बंगाल में हमारा क्या है, त्रिशक्ति प्रहार को यहां पर लेकर के आया गया है, ठीक है, उत्तरी बंगाल में। अगला सवाल, Ultrasat is the first telescope mission of which country? तो अल्ट्रासैट किस देश का पहला टेलीस्कोप मिशन है? भारत, इजराइल, सऊदी अरब या कतार? तो किस देश का पहला हमारा टेलीस्कोप मिशन यहां पर अल्ट्रासैट को यहां पर लाया गया है? तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इजराइल के द्वारा अल्ट्रासैट जो है पहला टेलीस्कोप मिशन को यहां पर लाया गया है। भारत नहीं है भाई, भारत का हमारा थोड़ी ना है टेलीस्कोप मिशन अल्ट्रासैट, ठीक है, इजराइल है। अगला सवाल, हाल ही में हमारे सुप्रीम कोर्ट का तिहत्तरवां स्थापना दिवस यानी कि फाउंडेशन डे था, तो हमारे सर्वोच्च न्यायालय के तिहत्तरवें स्थापना दिवस के रूप में इनमें से किस देश के मुख्य न्यायाधीश को हमने मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, आ सकता है। तो किस देश के हमारे सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हमने मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया? सिंगापुर, मॉरिशस, मालदीव्स या फिर जमैका? तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इसका सही आंसर क्या है? सिंगापुर। तो सीजे सी जे सुनाद्रेश, सुनाद्रेश मेनन जो है मुख्य न्यायाधीश हैं कहाँ के? सिंगापुर के, और इनको यहाँ पर हमारा क्या है, आमंत्रित किया गया था। तो S U N A D R E S H Menon जो है वो हमारे मुख्य न्यायाधीश थे जिनको यहाँ पर आमंत्रित किया गया था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला सवाल, इनमें से किस देश के साथ भारत के द्वारा एक initiative on critical and emerging technology को लॉन्च किया गया है? तो आज की हमारी जो latest technology, artificial intelligence, internet of things और हमारा जो अन्य जो हमारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज हैं उनको बढ़ावा देने के लिए भारत ने initiative on critical and emerging technology नामक इनिशिएटिव को किसके साथ लेकर के आए हैं? ऑस्ट्रेलिया, यूएसए, जापान या फिर हमारा यूएई। रिपीट हो गया क्या सवाल ये वाला? कोई बात नहीं, अगर मुझे तो याद नहीं पड़ा, इतने तो सवाल हो गए, कई बार रिपीट हो जाता है। कितने सवाल रिपीट हुए? अच्छा, अभी तक हमारे छह सौ उनतीस में, किसी को अंदाजा है? I think दो चार पांच हुए होंगे ना, दो चार पांच सवाल रिपीट हुए कि नहीं हुए? रिपीटेड नहीं है, चलो कोई नहीं, आप नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है, रिपीट हुआ या नहीं हुआ है कोई मतलब नहीं है, ठीक है। रिपीटेड नहीं है, नया है, छह से सात हो गए, अच्छा कोई बात नहीं, लेकिन बस याद रखिएगा जितने हैं उतने कर लीजिएगा, है ना। चलिए, तो यहां पर अगर हम बात करें तो भारत ने यूएसए के साथ क्या है, हमारा क्या है, initiative on critical and emerging technology पर एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है और इसको लॉन्च भी किया है। क्लियर? चलिए, अगला सवाल हमारा आर्थिक सर्वेक्षण से है। तो आपको बताना है हाल ही में जारी किया गया वर्ष 2023-24 के आर्थिक सर्वेक्षण में भारत की आर्थिक विकास दर कितनी बताई गई है? छह प्रतिशत, साढ़े छह प्रतिशत, साढ़े आठ प्रतिशत या फिर सात दशमलव दो प्रतिशत? बताइए कितने प्रतिशत बताई गई है यहाँ पर। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो भारत का जो हमारा आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार जो विकास दर है वो छह दशमलव पांच प्रतिशत बताई गई है। अच्छा, इसके अलावा एक चीज याद रखिएगा, मैंने इस साल का यूनियन बजट का डिटेल Analysis भी कराया है, है ना, डिटेल Analysis भी कराया है और इकोनॉमिक सर्वे का भी मैंने क्या है, डिटेल Analysis कराया है, ठीक है। और इसके साथ साथ इन दोनों का मैंने जो है एमसीक्यू का भी सीरीज कराई है। तो अगर आप Analysis ना कर पाए तो कम से कम जो एमसीक्यू वाला वीडियो है उसमें पंद्रह बीस सवाल जो भी हैं उसको अच्छे से कर लीजिएगा, ताकि अगर बजट इकोनॉमिक सर्वे के कुछ भी सवाल बनेंगे तो एमसीक्यू से आपके कवर हो जाएंगे और मेंस के पर्सपेक्टिव से Analysis को जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो जिसने भी नहीं किया है, जो भी नए स्टूडेंट्स हैं वो इसको जरूर देख लीजिएगा, वो हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले से ही मौजूद है, ठीक है। चलिए, अगला सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। भारत का पहला जिला बताइए जहां पर दस हजार नए एमएसएमई का पंजीकरण हुआ है। जयपुर, बैंगलोर, एर्नाकुलम या फिर गुरुग्राम। ठीक है, टेलीग्राम पर भी मौजूद है और इसी यूट्यूब चैनल पर भी उपलब्ध है। आप बस इतना डालिएगा बजट 2023-24 nirmesh Sir, है ना, मेरा नाम डाल के आप सर्च कर लीजिएगा, आपको वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, ऐसे इकोनॉमिक सर्वे भी करिएगा, मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो केरला के एर्नाकुलम में भारत का पहला ऐसा शहर बन गया है जहां पर हमारे दस हजार के करीब नए एमएसएमई का पंजीकरण हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा। नाबा किशोर दास जो कि हाल ही में एक राज्य के स्वास्थ्य मंत्री थे, उनको हाल ही में यहां पर गोली मार के उनकी हत्या कर दी। तो ये किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री थे? तो नाबा किशोर दास जो है स्वास्थ्य मंत्री किस राज्य के थे जिनका हाल ही में निधन हो गया, जिनको गोली मार के जिनकी हत्या कर दी गई? केरला, उड़ीसा, हरियाणा या राजस्थान? तो उड़ीसा के, बिल्कुल सही। तो उड़ीसा के ये क्या थे? स्वास्थ्य मंत्री थे नाबा किशोर दास जी, जिनको हाल ही में यहां पर क्या है, जिनको गोली मारकर जिनकी हत्या कर दी गई थी। अगला सवाल, which city hosted the military literature festival? तो सैन्य साहित्य महोत्सव की मेजबानी करने वाला कौन सा शहर है? पटियाला, भोपाल, कोलकाता या फिर नागपुर? तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो यहां पर हमारा जो मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल है इसका आयोजन पटियाला में किया गया है। तो याद रखिएगा पटियाला के अंदर हमारा इसका आयोजन किया गया है, नोट कर लीजिए इसको। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इस साल ये परीक्षा में आ सकता है, इससे सवाल तो बनेगा ही बनेगा। ठीक है, सवाल समझते हैं क्या है। तो हाल ही में आरबीआई के द्वारा एक स्टडी यानी कि एक अध्ययन किया गया, उसके अनुसार जुलाई 2017 से जून 2022 के बीच में यानी कि इन पांच सालों में भारत के किस राज्य को सबसे अधिक जीएसटी का मुआवजा सरकार के द्वारा दिया गया, यानी कि भारत की केंद्र सरकार ने पिछले पांच सालों में इनमें से किस राज्य को सबसे अधिक जीएसटी का मुआवजा जुलाई 2017 से जून 2022 के बीच में दिया है? कर्नाटका, गुजरात, महाराष्ट्र या आंध्र प्रदेश? ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस साल परीक्षा में आएगा, क्योंकि जीएसटी को लागू हुए हमारे पांच साल हो चुके हैं और पांच साल में हमारे जो राज्यों का जो डर था कि उनका जो राजस्व में, में नुकसान होगा, उसके लिए सरकार जो जीएसटी कंपनसेशन एक्ट लाई थी उसके अंतर्गत यहां पर सरकार मुआवजा दे रही है। तो सबसे ज्यादा किसको दिया है? महाराष्ट्र को दिया है। तो अगर हम भारत के तीन राज्यों को देखें तो पहले नंबर पर आता है महाराष्ट्र, दूसरे नंबर की बात करें तो कर्नाटका, और तीसरे नंबर की बात करें तो वो है गुजरात। तो महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात क्या है, तीन वो राज्य हैं जहां पर सबसे अधिक जिनको केंद्र सरकार से मुआवजा दिया गया है। ठीक, अगला सवाल, इनमें से भारत के किस राज्य में नेशनल या सॉरी किस शहर में नेशनल चाइल्ड कांग्रेस का आयोजन किया गया? तो राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी इनमें से किस शहर ने करी है? मुंबई, अहमदाबाद, वारंगल या फिर बेंगलुरु? अच्छा, आप में से कोई बता सकता है इसका आयोजन किस तारीख को हुआ था? कोई डेट बता सकता है मुझे? तो दोस्तों अगर हम बात करें तो 27 जनवरी 2023 को इसका आयोजन कहां किया गया? अहमदाबाद में किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल, हाल ही में यूएस की एक पत्रिका हिंडनबर्ग रिसर्च के द्वारा एक रिपोर्ट को प्रकाशित किया गया और इनमें से किस कंपनी के या किस व्यापारिक समूह के ऊपर अपने स्टॉक्स पर मैनिपुलेशन यानी कि स्टॉक की हेराफेरी करने के आरोप लगाए गए और उसके बाद आपने देखा पूरे देश में बवाल भी हुआ। तो आईटीसी लिमिटेड, आदित्य बिरला समूह, रिलायंस इंडस्ट्रीज या अदानी समूह, बताइए तो किस पर आरोप लगाया गया आपको बताना है। तो दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो अदानी समूह के ऊपर क्या है, ये आरोप यहां पर लगाया गया है। क्लियर, याद रखिएगा। उसके बाद आपने देखा होगा कि अदानी समूह के क्या है, शेयर्स भी काफी बड़ी मात्रा में गिरे भी हैं। अगला सवाल, इनमें से कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है भारत का जिसने इंडिया का पहला online gaming centre of excellence की स्थापना करने जा रहा है? तो भारत का पहला online gaming centre of excellence की स्थापना या करने वाला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? केरला, गोवा, मेघालय या फिर राजस्थान? अच्छा, कोई मुझे इसका शहर का नाम भी बता सकता है? B, C, G, D, Goa. Goa नहीं है भाई, इसका सही आंसर है मेघालय। तो मेघालय के शिलोंग में, मेघालय के शिलोंग में देश का पहला हमारा क्या है, गेमिंग सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की जाएगी। अगला सवाल, हाल ही में जारी की गई इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022, आपको मैंने अभी पढ़ाया था टाटा समूह के द्वारा, है ना, टाटा जो हमारा क्या है ग्रुप है, उसके द्वारा हमारा क्या है एक रिपोर्ट को प्रकाशित किया गया है जिसमें भारत के बड़े और छोटे राज्यों में हमारा क्या है जो जस्टिस है यानी कि न्याय है वो कैसा दिया जा रहा है उसकी यहाँ पे समीक्षा की गई है। तो इसमें बड़े और मध्यम राज्यों की सूची में किसने टॉप किया है? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरला या फिर कर्नाटका?
तो दोस्तों अगर हम यहाँ पर बड़े और मध्यम राज्यों की बात करें तो यहाँ पर टॉप करने वाला राज्य कौन सा है? कर्नाटका। तो कर्नाटका अगर टॉप करने वाला है तो सबसे वर्स्ट कौन सा है, सबसे खराब कौन आया है? उत्तर प्रदेश आया है, है ना, उत्तर प्रदेश सबसे वर्स्ट है। वहीं पर अगर हम स्मॉल स्टेट्स की बात करें तो स्मॉल स्टेट्स में हमारा टॉप किसने किया है? टॉप किया है सिक्किम ने, और हमारा वर्स्ट कौन आया है? गोवा आया है, ठीक है, गोवा आया है, ठीक है। तो याद रखिएगा टॉप और सबसे बॉटम पर कौन है। अगला सवाल, हाल ही में जी ट्वेंटी की एम्पावर बैठक जो कि महिलाओं के सशक्तिकरण करने के लिए है, जिसका नाम है एक्सेलरेटिंग वुमेन्स इकोनॉमिक एम्पावरमेंट है, उसका आयोजन कहां पर किया गया? आगरा, तिरुवनंतपुरम, भोपाल या फिर अमृतसर। तो दोस्तों अगर हम बात करें इसकी पहली बैठक, उसका आयोजन कहां हुआ था, दूसरी की अभी हम बात कर रहे हैं और तीसरी भविष्य में होनी है। तो पहली कहां हुई थी, दूसरी कहां हो रही है और तीसरी कहां होगी आपको बताना है। तो पह, हमारी पहली का आयोजन हुआ था आगरा में, दूसरी हो रही है तिरुवनंतपुरम में, है ना, तिरुवनंतपुरम में, ठीक है, स्पेलिंग आप सही कर लीजिएगा, और तीसरी होगी भोपाल में, ठीक है। तो याद रखिएगा आगरा, तिरुवनंतपुरम और भोपाल क्या है, तीन वो शहर है जहां पर तीनों बैठकें आयोजित होनी है। तो चलिए एक लास्ट सवाल आज की क्लास का देख लेते हैं। आज का सेशन यहीं तक रखते हैं क्योंकि आज दिन भर क्लासेस होने की वजह से क्या है मैं काफी ज्यादा एग्जेजरेट हो गया हूं, है ना। तो आज ये सेशन यहाँ पे रखते हैं और नाइन्थ और टेंथ पार्ट में हम लोग थोड़ा बड़ा सेशन रखेंगे जिसमें हम लोग बचे हुए जो हमारे 360 सवाल हैं तो 180 180 सवाल दो सेशन में करके उसको खत्म करेंगे, ठीक है। तो लास्ट सवाल एक आज का और देख लेते हैं। तो हाल ही में फोर्ब्स पत्रिका के द्वारा जो अरबपतियों की सूची जारी की गई उसमें दुनिया का सबसे अमीर खेल या स्पोर्ट्स ओनर कौन है? गौतम अदानी, स्टीव बाल्मर, मुकेश अंबानी या फिर रॉब वॉल्टन, बताइए। तो मुकेश अंबानी क्या है? दुनिया के सबसे अमीर स्पोर्ट्स पर्सन है। स्पोर्ट्स पर्सन क्या मतलब ओनर है जिन्होंने क्या है किसी भी स्पोर्ट्स फ्रेंचाइजी को ओन किया है। तो मुंबई इंडियन के ये ओनर हैं और अभी टीम हार भी रही है इनकी, है ना। आज आईपीएल का एक हजारवां मैच है कि नहीं? तो याद रखिएगा एक चीज और, आज भारत में आईपीएल की जो शुरुआत हुई है उसका एक हजारवां मैच चल रहा है। किसके बीच में? मुंबई इंडियंस वर्सेस सीएसके। तो हो सकता है ये सवाल भी पूछ लिया जाए कि आईपीएल के इतिहास का एक हजारवां मैच किसके बीच खेला गया, है ना। तो याद रखिएगा एक हजारवां मैच अभी वर्तमान में इस समय लाइव चल रहा है, है ना, वानखेड़े स्टेडियम में ही चल रहा है, हमारे पड़ोस में ही, मुंबई इंडियंस और सीएसके के बीच में, ठीक है। तो याद रखिएगा।
तो <coughs> तो इसी के साथ आज के सेशन को यहीं तक समाप्त करते हैं। अगले शनिवार को इसका नवा पार्ट आएगा और जो भी स्टूडेंट्स लेट से जुड़े हैं तो आप यहाँ पे डेट्स देख सकते हैं और हमारा टाइम देख सकते हैं कि हम लोग किस दिन कौन कौन सा क्या कर रहे हैं, पार्ट ला रहे हैं। तो बीच में हमारा कुछ यहाँ पे चेंजेस हुए थे जिसकी वजह से क्या है, टाइम बदल गया था। तो 8 अप्रैल को हमारा क्या है, यहाँ पर हम लोग बिफोर टाइम अब ले आए हैं इस पार्ट को, और अगला पार्ट हमारा कब आएगा, 14 अप्रैल को, ठीक है। तो 14 अप्रैल और 21 अप्रैल तक हमारा पूरी सीरीज खत्म हो जाएगी और उसके बाद भी आपके पास लगभग 20-25 दिन बचेंगे जिसमें आप इन Current Affairs को अच्छे से रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए फिलहाल एंड करते हैं आज के इस सत्र को, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care and have a good day. हाँ, सचिन तेंदुलकर का स्टैचू भी बनाया गया, बिल्कुल। तो take care and have a good day दोस्तों।